हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Hindi Tricks&masti में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं एयरटेल के पुराने सिम को आप 2G सिम को 4G में किस प्रकार से अपग्रेड कर सकते हैं। आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपका पुराना सिम आपके 4G mobile में ठीक तरह से काम नहीं कर रहा है, उसमें आपको नेट चलाने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आप उसे 4G में अपग्रेड कर सकते हैं। बिल्कुल आप अपने आप भी कर सकते हैं, किसी के हेल्प लेने की भी ज़रूरत नहीं होगी। इसके लिए आपको चाहिए एक ऑल इन वन सिम, जो कि आपको एयरटेल रिटेलर के पास मिल जाएगा या फिर आप एयरटेल स्टोर से भी ख़रीद के ला सकते हैं। अगर आपके पास Airtel all in one SIM है, जो कि वाइट सिम आता है, तो आप अपने मोबाइल से ही मात्र कुछ ही मिनटों के अंदर अपने 2G सिम को 4G में अपग्रेड कर सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, 2G सिम को 4G में कन्वर्ट करने के लिए आपको अपना पुराना सिम जिस मोबाइल में लगा हुआ है उसी मोबाइल से आपको एक एसएमएस भेजना पड़ता है। तो इसके लिए आप अपने मोबाइल के मैसेज बॉक्स में जाएं और वहां से आपको one two one, one two one में आपको एक मैसेज भेजना है, सेंड करना है और मैसेज में आपको लिखना है इंग्लिश के बड़े अक्षर से SIM सिम लिखना है। मैसेज में आपको इंग्लिश के बड़े अक्षर से कैपिटल लेटर में SIM लिखना है। उसके बाद एक स्पेस देना है और फिर आपको ऑल इन वन सिम जो आपके पास है उसका सिम नंबर को आपको टाइप कर लेना है। जो भी आपका सिम नंबर है, blank SIM all in one SIM का, उस पूरे नंबर को आप यहाँ पे टाइप कर लें, जो भी आपका सिम नंबर लिखा हुआ है सिम में। उसके बाद आपको उसी एयरटेल के सिम से आपको एक मैसेज भेजना है। तो मैं यहाँ जो मोबाइल यूज कर रहा हूँ उसमें डबल सिम लगा हुआ है, तो मैं यहाँ एसएमएस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके रखता हूँ और एयरटेल वाले सिम मेरा 2 नंबर में लगा हुआ है, मैं उसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेंड कर देता हूँ। तो सेंड करने के बाद आपको कुछ सेकंड वेट करना है, उधर से रिप्लाई में आपको एक एसएमएस मिलेगा जिसमें आपको बताया गया है कि आपका सिम चेंज करने की रिक्वेस्ट मिला है। रिप्लाई करना है, एक लिख के रिप्लाई करना है 60 सेकंड के अंदर, 1 मिनट के अंदर में। सेंड करने के बाद आपको कुछ सेकंड तक वेट करना है और उधर से आपके पास एक कंपनी की ओर से कॉल आ जाएगा। उससे उस कॉल को आपको रिसीव कर लेना है, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपका सिम चेंज करने का रिक्वेस्ट मिला है।
आपके नंबर के लिए सिम बदलने का अनुरोध मिला है।
अगर आपके पास सिम है, ब्लैंक सिम है, तो आप एक दबाएं,
अपने नंबर को फ्रॉड और दुरुपयोग से बचाने के लिए सुनिश्चित करें कि आपके पास नया सिम है। अपना सिम बदलने के लिए एक दबाएं या इस अनुरोध को रद्द करने के लिए दबाएं।
तो वहाँ आपको एक दबा लेना है। अगर एक बार में एक काम नहीं करे तो आपको फिर से एक बार एक दबा के देख लेना है। और
धन्यवाद। आपका सिम अगले दो घंटों में बदल दिया जाएगा। कृपया ध्यान दें, आपके नए सिम के शुरू होने के 24 घंटों बाद उस पर इनकमिंग और आउटगोइंग एसएमएस सेवा शुरू की जाएगी।
तो समझ लीजिए कि आपका sim upgrade की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और आपको कुछ देर में, जिसमें कुछ देर बाद आपका 2G सिम बंद हो जाएगा और 4G सिम आपका चालू हो जाएगा। आप कुछ देर वेट कर लें, आधा घंटा या एक घंटा, उसके बाद आप अपने नया सिम को अपने मोबाइल में लगा लें। और अगर आपका नेटवर्क नहीं आ रहा तो आप उसे बंद करके फिर से दोबारा चालू करें, आपका वही नंबर 4G में अपग्रेड हो जाएगा। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसी तरह की ढेर सारे टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। आप वहां से जा कर के इसी तरह की ढेरों टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो हिंदी में आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।